गुड इवनिंग बेटा, आज नया चैप्टर स्टार्ट करना है। चैप्टर का नाम है बेटा जो है Structural Organisation In Animals. क्योंकि चैप्टर का नाम ही है Structural Organisation In Animals, तो एक तरह से अगर हम बात करते हैं तो एनिमल्स के जो स्ट्रक्चर होते हैं वो किस तरह से बना हुआ है, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो चाहे कोई भी Animal Kingdom का अगर मेंबर की बात करते हैं तो उनकी बॉडी की बनावट किस तरह से है, उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसा हुआ है, ये सारे ऑर्गेनाइजेशन के पूरे स्ट्रक्चर को हम डिफाइन करेंगे। चैप्टर का नाम होगा Structural Organisation In Animals में, है ना। इसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे बेटा जो है Animal Tissues के बारे में, है ना। और इसमें शुरुआत में आपको मिलेगा पूरा टिश्यूज, जिसमें हम लोग पूरे ह्यूमन के टिश्यूज के बारे में पढ़ते हैं, हम लोग डिस्कस करते हैं ह्यूमन में जो भी टिश्यू सिस्टम है वो सारा चीज़ें आपको मिलेगा। सबसे पहले हम बात करेंगे बेटा जो है टिश्यूज की। जैसा कि ये टिश्यूज है और टिश्यूज को हम मेडिकल टर्म में इसको एक तरह से नाम देते हैं, क्या चीज़ जो है हिस्टॉस बोला जाता है। और टिश्यू का स्टडी जिसमें करते हैं बेटा उसको नाम देते हैं हिस्टोलॉजी, है ना। जिसमें हम स्टडी करते हैं टिश्यूज का उसको हम लोग नाम देते हैं क्या, हिस्टोलॉजी बोलते हैं। टिश्यू को अगर डिफाइन करते हैं तो टिश्यू होता क्या है, जैसे एक टर्मिनोलॉजी होती है, एक अपना साइंटिफिक नेम होता है एक तरह से। बायोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो कुछ मेडिकल साइंस भी इसमें ऐड होता है। टिश्यूज को एक तरह से मेडिकल टर्मिनोलॉजी में या मेडिकल वर्ड में नाम देते हैं, हिस्टॉस बोला जाता है। हिस्टॉस मीन्स होता है टिश्यूज, और टिश्यू का जिसमें स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं हिस्टोलॉजी बोलते हैं। टिश्यू की अगर हम बात करते हैं तो टिश्यू को अगर डिफाइन करते हैं तो the group of the cell which are similar in structure origin, है ना, that is called tissue. मतलब जो ओरिजिन, स्ट्रक्चर और फंक्शन तीनों में जो सेम होता है that is called tissues बोला जाता है। ऐसे सेल की ग्रुपिंग होनी चाहिए कि जो स्ट्रक्चर, ओरिजिन और फंक्शन तीनों में अगर सेम होता है तो उसको नाम देते हैं टिश्यू बोलते हैं। और टिश्यू का जिसमें स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं हिस्टोलॉजी बोलते हैं। और टिश्यू का जिस साइंटिस्ट ने नाम दिया था उस साइंटिस्ट का नाम था जेवियर बिकॉट। इन्होंने सबसे पहले टिश्यू का टर्म दिया था। तो ये थोड़ा सा टिश्यूज के बाहर की चीजें हैं। तो Animal Tissues की बात करते अगर हैं तो टिश्यूज का स्टडी जिसमें करते हैं उसको बोलते हैं हिस्टोलॉजी, और मेडिकल साइंस में उसको नाम देते हैं हिस्टोस। हिस्टोस मीन्स होता है टिश्यू, और टिश्यू का स्टडी किया हिस्टोलॉजी में, और टिश्यू का टर्म देने वाले साइंटिस्ट का नाम था जेवियर बिकॉट नाम था। और टिश्यू को अगर डिफाइन करते हैं तो कह सकते हैं कि the group of the cell which are similar in structure, origin and function that is called tissue. उसको हम लोग नाम देते हैं टिश्यू बोलते हैं। कि अगर जो है ऐसे सेल की ग्रुपिंग होगी जो स्ट्रक्चर, ओरिजिन और फंक्शन तीनों में सेम होगा तो उसको नाम देते हैं क्या बेटा जो है टिश्यूज बोला जाता है। टिश्यू के अगर हम टाइप की बात करते हैं तो टिश्यू को कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं आपके सामने दिख रहा है।
एक होता है Epithilial Tissue, एक होता है Connective tissue, एक होता है मस्कुलर टिश्यू, एक होता है न्यूरल टिश्यू और द नर्वस टिश्यू की बात करते हैं। जो Epithilial Tissue होता है इसकी अगर ओरिजिन की बात करें तो इसकी ओरिजिन आपका एक्टो, मीजो और इंडोडर्मल तीनों होता है। तीनों लेयर से जो जर्म लेयर आपकी बनती है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, तो तीनों लेयर से इनकी ओरिजिन होती है। और जो Connective tissue होता है और आपको मस्कुलर टिश्यू दिख रहा है, इन दोनों की ओरिजिन बेटा क्या होती है, मेसोडर्मल होती है। तो इन दोनों की ओरिजिन जो होती है ये आपका क्या होता है बेटा, जो है मेसोडर्मल इसकी ओरिजिन होती है। और जो न्यूरल टिश्यू होता है इसकी ओरिजिन जो होती है वो आपका क्या होता है, एक्टोडर्मल होती है। तो नर्वस टिश्यू या न्यूरल टिश्यू की जो ओरिजिन मानी जाती है वो एक्टोडर्मल मानी जाती है। तो ये देखिए ओरिजिन है, Epithilial Tissue की जो ओरिजिन होती है वो एक्टो, मीजो और एंडोडर्मल तीनों मानी जाती है। Connective tissue और मस्कुलर टिश्यू की जो ओरिजिन होती है वो मेसोडर्मल होती है और न्यूरल टिश्यू की जो ओरिजिन होती है एक्टोडर्मल होती है। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे Epithilial Tissue के बारे में। नाम है एपिथेलियल। एपिथेलियल का जो मेन फंक्शन होता है एक तरह से उसका मेन फंक्शन होता है कि सिक्रीशन करना, एब्जॉर्प्शन करना। कुछ इसमें फाइबर्स भी और भी लगे रहते हैं। तो एपिथेलियल की अगर बात करते हैं तो ये हमारे बॉडी की आउटर और इनर कवरिंग बनाता है। एपिथेलियल का मतलब एक तरह से कवरिंग का, प्रोटेक्शन का काम करता है या Epithilial Tissue. और इस Epithilial Tissue के सारे जो है देखिए यहाँ पे अगर हम फंक्शन की बात करें तो आपको सामने ही दिखेगा। टाइप है Epithelial Tissue, Connective tissue, muscular tissue, nervous tissue आपको दिख रहा है। Epithilial Tissue की ओरिजिन तीनों हमने बताया, एक्टोडर्मल, इंडोडर्मल और मेसोडर्मल। इसका काम क्या है, प्रोटेक्शन, सिक्रीशन, एब्जॉर्प्शन, एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्शन। तो ये आपके इतने फंक्शन आपको दिखते हैं Epithilial Tissue के। नाम है Connective tissue. Connective tissue की जबकि हमने बताया ओरिजिन मेसोडर्मल होती है। कनेक्टिव मतलब कनेक्शन, कनेक्शन मतलब जुड़ना, एक तरह से सपोर्ट करना। यहां दिख रहा है attachment, support, storage, protection and transport. Connective tissue क्या करता है कि ट्रांसपोर्ट में भी हेल्प करता है, क्योंकि Connective tissue में आपका ब्लड भी आता है और ब्लड क्या करता है कि सारे फूड मटेरियल, न्यूट्रिएंट्स, गैसेस और हार्मोन्स का क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है। यहां पे इसी में आपका एडिपोज टिश्यू भी पाया जाता है जो फैट का स्टोरेज करता है। प्रोटेक्शन की बात करें तो बहुत सारे प्रोटेक्शन भी, जैसे बोन्स है तो बोन्स क्या करती है, हमारे वाइटल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करती है। जैसे आपका स्कल है तो ब्रेन को प्रोटेक्ट करेगा, रिब्स होंगी तो लंग्स और आपका हार्ट को प्रोटेक्ट करेगा। तो ऐसे करके प्रोटेक्शन भी मिलता है आपको। अटैचमेंट और सारे जितने भी Connective Tissues होते हैं एक दूसरे से अटैच होके बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं एक तरह से, है ना। यहाँ पे आपको मस्कुलर टिश्यू दिख रहा है। मस्कुलर टिश्यू की ओरिजिन आपकी मेसोडर्मल मानी जाती है। Movement of the body part and the locomotion. इसका मेन फंक्शन क्या होता है कि मूवमेंट करना और लोकोमोशन। हम लोग की बॉडी में अगर मसल्स ना रहे तो केवल हम हड्डी पे चल नहीं सकते, है ना। केवल हड्डी ही हमारा जो बोन्स है वो केवल आपका लोकोमोशन और मूवमेंट में इन्वॉल्व नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा जो मस्कुलर जब तक कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन नहीं होगा तब तक हमारा मूवमेंट और लोकोमोशन और नहीं हो सकता। यहाँ पे नर्वस टिश्यू की ओरिजिन जो मानी जाती है वो एक्टोडर्म मानी जाती है। इसका काम क्या है कि control and coordination of the nerve impulse. हमारा जो माइंड है वो आपका 100 बिलियन न्यूरॉन से मिलकर बने होते हैं। सारे जो है नर्व के पूरी तरह से नेटवर्क होता है पूरे बॉडी में। अगर जैसे मान लीजिए कि इस पेन को हमको उठाना है तो ये ब्रेन से इंपल्स आ रहा है, जहां जिसको हम ऊपर नीचे कर सकते हैं, ऐसे जो हम बोल रहे हैं, है ना, ये सब हमारा कहाँ से गवर्न हो रहा है, जो है ब्रेन से। तो हमारे बॉडी के जो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन का जो सिस्टम है वो आपका जो है किससे कंट्रोल होता है, नर्व से। और उस नर्व का जो है काम होता है एक तरह से आ, क्या करना कि कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन करना। और जितनी भी नर्व होती हैं वो इन्वॉल्व होती हैं किसमें, जो है नर्वस सिस्टम में, है ना। तो यहां तक आपने देख लिया। इसके बाद देखिए हम लोग Epithelial Tissue की बात करेंगे, एक एक टिश्यू के बारे में हम डिस्कस करेंगे। एपिथेलियल जो टिश्यूज होता है, Epithelial Tissue को मेनली दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं। एक होता है सिंपल एपिथेलियल और एक होता है कंपाउंड। नाम है सिंपल एपिथेलियल। सिंपल एपिथेलियल का मतलब एक सिंगल लेयर पाई जाती है, कंपाउंड का मतलब टू आर मोर लेयर, है ना। तो जो सिंपल एपिथेलियल होती हैं इसमें आपकी मेनली सेल की कितनी लेयर होगी कहेंगे, और इसमें सिंगल लेयर होगा, है ना। और जो कंपाउंड एपिथेलियल होती है उसमें आपको मिलेगा कितना, टू आर मोर लेयर, है ना, टू आर मोर लेयर। इसमें दो या दो से अधिक लेयर आपको जो है मिलेंगी कंपाउंड एपिथेलियल में। यहाँ पे देखिए सिंपल स्क्वैमस को हम तीन पार्ट में डिवाइड करके पढ़ते हैं, three part. Simple squamous are divided further divided into three parts. First simple squamous epithelial, cuboidal epithelial, columnar epithelial. जो स्क्वैमस एपिथेलियल आपको दिख रही है, स्क्वैमा मीन्स होता है फ्लैटेंड, स्क्वैमा मीन्स होता है फ्लैटेंड। इसमें जो होती हैं वो जो सेल होंगी, जो सेल का आकार होगा वो फ्लैटेंड होगा, और ये आपको दिख रहा है फ्लैटेंड का मतलब एक तरह से चपटा होगा, है ना। और इसी को हम लोग एक और नाम देते हैं पेवमेंट भी बोला जाता है इसको, पेवमेंट एपिथेलियल भी बोलते हैं। पेवमेंट का मतलब एक तरह से फ्लैटेंड हो गया, या इसी को हम लोग नाम देते हैं टेसलेटेड एपिथेलियल भी बोलते हैं। टेसलेटेड का मतलब होती है टाइल्स के आकार की, तो जो टाइल्स के आकार की होती है उसको नाम देते हैं फ्लैटेंड या पेवमेंट या टेसलेटेड या स्क्वैमस एपिथेलियल। क्यूबॉइडल एपिथेलियल का मतलब जो सेल का जो शेप होगा वो आपका क्यूब शेप का होगा, है ना, ऐसे क्यूब टाइप का होगा, तो उसको नाम देते हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियल। जो कॉलमनर एपिथेलियल होती हैं उसमें इलोंगेटेड सेल पाई जाती हैं, जिसमें न्यूक्लियस जो होता है वो बेसमेंट मेम्ब्रेन की तरफ पाया जाता है, तो ये कॉलमनर एपिथेलियल हो गया।
कंपाउंड एपिथेलियल की बात करें, मैंने आपको बताया कि कंपाउंड एपिथेलियल यह दो या दो से अधिक लेयर से मिलकर बना होता है, है ना। It is compound epithelial are the consist of two or the more layer of the cell. Example की बात करें इसके तो एक आपका जो है dry surface of the skin, जो हमारी स्किन होती है इसमें आपका कंपाउंड एपिथेलियल पाई जाती है, इसमें कई लेयर आपकी पाई जाती है, दो या दो से अधिक लेयर पाई जाती है। बक्कल कैविटी, जो हमारी बक्कल कैविटी है, ओरल कैविटी की जो इनर लाइनिंग है वो भी आपकी कंपाउंड एपिथेलियल से बनी होती है। फेरिंग्स, जो हमारा यहाँ पे जंक्शन होता है, फेरिंग्स है ना, जो चार चीज का जंक्शन होता है, नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, लैरिंजोफेरिंग्स, स्टेशियन ट्यूब का जो जंक्शन होता है, जो कवर्ड होता है वाल्डियर रिंग से, तो ये जो फेरिंग्स होता है वो फेरिंग्स भी लाइंड होता है किससे, कंपाउंड एपिथेलियल से। डक्ट ऑफ सैलिवरी ग्लैंड, जो हमारी सैलिवरी ग्लैंड होती हैं, जिसमें आपका पैरोटिड सैलिवरी ग्लैंड है, सबलिंगुअल है, फिर सब मैक्सिलरी सैलिवरी ग्लैंड है, तो उनकी स्पेशल अपनी एक डक्ट होती है, तो उस डक्ट की भी इनर लाइनिंग भी लाइंड होती है किससे, कंपाउंड एपिथेलियल से। डक्ट ऑफ पैंक्रियाज, जो पैंक्रियाज होता है उस पैंक्रियाज की जो मेन पैंक्रियाटिक डक्ट होती है, जिसको वर्संग डक्ट भी बोला जाता है, क्योंकि वर्संग डक्ट नाम, वर्संग नामक साइंटिस्ट ने उसको डिस्कवर्ड किया था, तो जो मेन पैंक्रियाटिक डक्ट होती है वो भी आपकी लाइंड होती है किससे, कंपाउंड एपिथेलियल से। इसके बाद यहां पे देखिए आपको दिख रहा है ये स्क्वैमस एपिथेलियल का एक फिगर आपको दिख रहा है, नीचे की तरफ ये बेटा जो है बेसमेंट मेम्ब्रेन है, है ना, नीचे की तरफ ये दिख रहा है बेटा जो है बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन, इसमें सब आपके जो है Connective tissue ही होते हैं। ये फाइब्रस Connective tissue से एक तरह से कोलेजन फाइबर से मिलकर बनता है। और इस स्क्वैमस एपिथेलियल के देखिए एग्जाम्पल आपके सामने दिख रहा है, है ना। तो सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल के जो एग्जाम्पल होते हैं, मीजोथेलियम है, एंडोथेलियम है, inner lining of the alveoli, जो हम लोगों का लंग्स होता है ऐसे, इस लंग्स में आपके छोटे-छोटे एल्वियोलाई पाए जाते हैं और इस एल्वियोलाई की जो संख्या होती है जिसको हम लोग एक तरह से एयर सैक भी बोला जाता है, और इसकी संख्या एक लंग्स में लगभग 15 करोड़ होती है, है ना। तो ये सारे जो एयर सैक होते हैं जो हमारे लंग्स में पाए जाते हैं, फेफड़े में पाए जाते हैं, इसकी इनर लाइनिंग भी बनी होती है किससे, स्क्वैमस एपिथेलियल से। अब बात करते हैं मीजोथेलियम और इंडोथेलियम की। ये तो इनर लाइनिंग ऑफ एल्वियोलाई आपको समझ में आया। मीजोथेलियम क्या होता है, इंडोथेलियम क्या होता है। मीजोथेलियम में आपके तीन पार्ट आते हैं, मीजोथेलियम में और इंडोथेलियम में भी आपके तीन पार्ट आते हैं। मीजोथेलियम में क्या क्या आएगा ये सारे पॉइंट आप नोट करें तो इंपॉर्टेंट है यह, है ना। मीजोथेलियम में बेटा तीन पार्ट आते हैं, एक आपका आएगा पेरिटोनियम, एक आता है पेरिटोनियम, एक आता है प्लूरल मेम्ब्रेन, और एक आता है पेरिकार्डियम। ये तीन चीजें आपकी आती हैं किसमें, मीजोथेलियम में। तो याद रखिएगा पेरिटोनियम, प्लूरल मेम्ब्रेन और पेरिकार्डियम जो हमारे लंग्स के चारों तरफ की कवरिंग होती है जिसको प्लूरल मेम्ब्रेन बोलते हैं। जब एब्डोमेन को फाड़ेंगे तो अंदर की तरफ जो लाइंड होती है लेयर जिसको बोलते हैं पेरिटोनियल वॉल, उस पेरिटोनियल वॉल की जो है दो लेयर पाई जाती है, पेराइटल और विसरल लेयर, है ना। जब हम एब्डोमेन को अगर जो है, अ, सीज करते हैं एक तरह से जो है उसको अगर सीजर करते हैं अगर, तो क्या होगा, जैसे ही इंसिस करेंगे तो उसमें क्या होगा कि सबसे पहले स्किन को काटेंगे, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल्स को काटेंगे, फिर अंदर आपको मिलती है पेरिटोनियल वॉल, पेरिटोनियल वॉल को फाड़ेंगे तब जाके हमको एब्डोमिनल कैविटी से मुलाकात होगी जिसमें सारे आर्गन आपके लोकलाइज होंगे जो है ना। तो जो हमारा पेरिटोनियम होता है अंदर जो एब्डोमेन में पाया जाता है, उस पेरिटोनियम की जो लाइंड होती है, जो पेरिटोनियम बनी होती है वो सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल से बनी होती है। प्लूरल मेम्ब्रेन जो हमारा लंग्स है उस लंग्स के चारों तरफ मेम्ब्रेन होती है जिसको बोलते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन बोलते हैं। प्लूरल मेम्ब्रेन जो होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक होती है पेराइटल, एक होती है विसरल। पेराइटल जो होती है वो थोरेसिक कैविटी से जो है अटैच होती है, जो विसरल होती है लंग्स से अटैच होती है। बीच में प्लूरल फ्लूइड पाया जाता है। जब कोई भी लंग्स पे अगर जो है आउटर जर्क क्रिएट करता है, है ना, तो ये क्या करती हैं, फ्लूइड जो होते हैं वो प्रोटेक्ट करते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं लंग्स को और हमेशा लंग्स को मॉइस्ट बनाए रहते हैं। तो जो ये प्लूरल मेम्ब्रेन होती है, ये प्लूरल मेम्ब्रेन भी आपकी बनी होती है स्क्वैमस एपिथेलियल से। दूसरे नंबर, तीसरे नंबर पे आती है पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम क्या होता है कि जो हम लोगों का हार्ट होता है उस हार्ट के जो ऊपर की कवरिंग होती है उसको नाम देते हैं पेरिकार्डियम बोलते हैं। ये पेरिकार्डियम भी दो पार्ट से डिवाइड होता है, ये बना होता है एक तरह से आपका होता है जिसको बोलते हैं पेराइटल पेरिकार्डियम और एक होता है कौन सा जो है विसरल पेरिकार्डियम। उनके बीच में भी एक कैविटी फॉर्म होती है जिसको बोलते हैं पेरिकार्डियल कैविटी बोलते हैं, और ये पेरिकार्डियल कैविटी फील्ड होता है किससे, जो है पेरिकार्डियल फ्लूइड से। तो पेरिकार्डियम, प्लूरल और पेरिटोनियम ये तीनों पार्ट आपके बने होते हैं किससे, आपका जो है मेसोथेलियम इसको बोलते हैं, और ये सब बने होते हैं किससे, स्क्वैमस एपिथेलियल से। तो ये सारा कॉन्सेप्ट यहां तक क्लियर। फिर उसके बाद हम बात करें इंडोथेलियम में। इंडोथेलियम में देखिए क्या क्या आता है। ये तो हो गया आपका मेसोथेलियम में। और इंडोथेलियम की बात करें तो इंडोथेलियम में भी तीन चीजें हमने आपको बताया। एक तो सबसे पहला आपका आएगा inner lining of heart, inner lining of heart. जैसे अगर हम आ, ये हार्ट है अगर है तो इस हार्ट को अगर हम काटेंगे तो इस हार्ट में ऐसे जो चैम्बर होंगे, तो जो ये चैम्बर की जो इनर लाइनिंग होगी, जो चैम्बर की इनर लाइनिंग होगी उसको हम लोग नाम देते हैं इंडोथेलियम, है ना। तो वो भी आपकी बनी होती है इस स्क्वैमस एपिथेलियल से। फिर उसके बाद आपका आता है inner lining of blood vessel, इनर लाइनिंग ऑफ क्या चीज बेटा, ब्लड वेसल्स आता है, inner lining of blood vessels. और तीसरे नंबर पे आपका आता है क्या, inner lining of lymph vessels. हम लोगों के बॉडी में जो लिम्फ वेसल्स होती हैं वो सब की इनर लाइनिंग आपकी बनी होती है स्क्वैमस एपिथेलियल से, इसको नाम देते हैं इंडोथेलियम। तो दो चीजें आप याद रखिएगा, मेसोथेलियम, इंडोथेलियम, दो आपके कॉन्सेप्ट आते हैं। मेसोथेलियम में मैंने तीन पार्ट बताया, पेरिटोनियम, पेरिकार्डियम और प्लूरल मेम्ब्रेन, और इंडोथेलियम में तीन पार्ट आता है, inner lining of the heart, inner lining of the blood vessels, inner lining of the lymph vessel, है ना। तो ये सब आपके बने होते हैं किससे, स्क्वैमस एपिथेलियल से। क्लियर है? चलिए आगे देखिए आता है क्यूबॉइडल एपिथेलियल। क्यूबॉइडल का मतलब होता है क्यूब टाइप की सेल, आपको दिख रहा है यहाँ पे ये क्यूब टाइप की सेल होती है, सिंगल लेयर आपसे बनी होती है, सिंगल लेयर ही होता है इसमें। आपको नीचे की तरफ बेसमेंट मेम्ब्रेन जो Connective tissue से मिलकर बना होता है, ये न्यूक्लियस आपको दिख रहा है और साइटोप्लाज्म का कंटेंट इसमें होता है। यहाँ जो क्यूबॉइडल एपिथेलियल होती है, tubular part of the nephron. जब आप किडनी पढ़ोगे, है ना, ये ह्यूमन किडनी है और इस ह्यूमन किडनी में आप देखेंगे कि क्या होता है कि इसके दो रीजन होते हैं, कार्टेक्स और मेडुला। तो इसी में आपका अरेंजमेंट होता है ऐसे जो है नेफ्रॉन का, है ना, इसी में आपके पाए जाते हैं नेफ्रॉन। और इस नेफ्रॉन की संख्या एक किडनी में लगभग आपका दस से बारह लाख होता है, वन से लेके वन पॉइंट टू मिलियन होता है एक तरह से इन नेफ्रॉन की संख्या। तो जो नेफ्रॉन होता है वो दो पार्ट से मिलके बनता है। तो माइल्पिगियन बॉडी आता है एक, जिसमें दो पार्ट आते हैं, ग्लोमेरुलस और ग्लोमेरुलस और Bowman capsule, Bowman's capsule, Bowman scientist का नाम था, है ना बेटा। तो ये बॉमन कैप्सूल हो गया। तो जो बॉमन कैप्सूल होता है, इस बॉमन कैप्सूल के इनर लाइनिंग बनी होती है किससे बेटा, जो है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल से। तो इसमें आपका बॉमन कैप्सूल भी आता है, है ना, बॉमन्स कैप्सूल। तो जो बॉमन कैप्सूल होता है इसकी इनर लाइनिंग भी सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल से बनी होती है। यहां पे आप देख रहे हैं, जैसे बताया कि बॉमन कैप्सूल तो जो आपके ट्यूब्यूल्स होते हैं, जैसे पीसीटी हो गया, हेनले लूप हो गया, है ना, जिसमें आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ये असेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ये डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले, इधर आपको जो दिख रहा है जो है डीसीटी का पार्ट हो गया, इधर कलेक्टिंग डक्ट हो गया। तो जो ये आपका पीसीटी है ना, हेनले लूप हो गया, ये सब आपका जो ट्यूब्यूल्स स्ट्रक्चर्स है वो सारे ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जो होते हैं वो बने होते हैं किससे बेटा, जो है सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियल से, सब एक क्यूबॉइडल एपिथेलियल से बना होता है। यहाँ पे आपको आगे दिख रहा है कॉलमनर एपिथेलियल। कॉलमनर मीन्स होता है एक तरह से इलोंगेटेड सेल, ऐसे दिख रहा है इलोंगेटेड सेल, नीचे की तरफ आपका पाया जाता है बेटा बेसमेंट मेम्ब्रेन। इसका न्यूक्लियस जो होगा वो बेसमेंट मेम्ब्रेन की तरफ होगा, नीचे की तरफ होगा, ऊपर की तरफ नहीं होता है। और कॉलमनर एपिथेलियल पाया जाता है इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक और इंटेस्टाइन। जो इंटेस्टाइन होती है उस इंटेस्टाइन की इनर लाइनिंग आपकी बनी होती है किससे, जो है सिंपल कॉलमनर एपिथेलियल से, जिसमें इलोंगेटेड सेल पाई जाती है।
है ना। तो ये दिख रहा आपको जो है, इसका एग्जाम्पल भी इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट आप देखिए कि columnar or cuboidal cells bear cilia on their free surface, they are called ciliated epithelial. इसका मेन काम क्या है कि सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन करना। नाम है सिलिया, तो सिलिया का काम क्या है कि एब्जॉर्प्शन या तो सिक्रीशन करना, वो वहीं से सिक्रीशन भी होता है, वहीं से एब्जॉर्प्शन भी होता है, है ना। तो ये देख रहा आपको जो है सिलिया, यहाँ पे आपको कहाँ पाया जाता है, ब्रोंकियोल्स और फैलोपियन ट्यूब में पाया जाता है। तो जो कॉलमनर या क्यूबॉइडल एपिथेलियल होती हैं, अगर इसमें सिलिया पाया जाता है तो उसको बोलते हैं सिलिएटेड एपिथेलियल बोलते हैं। और सिलिएटेड एपिथेलियल आपका एग्जांपल होता है ब्रोंकियोल्स और कौन सा जो है फैलोपियन ट्यूब। ब्रोंकियोल्स कहाँ होता है, वो लंग्स में नीचे की तरफ आपको मिलेगा, जो ट्रैकियल ट्यूब होता है, एक तरह से ट्रैकियल जो ट्री होता है, ट्रैकिया हो गई, ब्रोंकाई हो गया, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, फिर ब्रोंकियोल्स होता है, फिर एल्वियोलर डक्ट होता है, फिर एल्वियोलाई होता है। तो जो नीचे का टर्मिनल थिन आपकी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है ट्रैकियल ट्यूब का, एक तरह से ट्रैकियल ट्री का, तो जो छोटा सा नीचे थिन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है जिसको ब्रोंकियोल्स बोलते हैं, ब्रोंकियोल्स के inner lining plus fallopian tube के इनर लाइनिंग बनी होती है किससे, सिलिएटेड एपिथेलियल से। क्लियर है? चलिए अगला देखिए, Some of the columnar or the cuboidal cell get specialized for the secretion called glandular epithelial. कुछ कॉलमनर और क्यूबॉइडल एपिथेलियल का काम क्या होता है, स्पेशली वो एक तरह से ग्रुपिंग बना लेती हैं, कुछ कॉलमनर और कुछ आपके जो दिख रहे हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियल, ये स्पेशली जो है एक जगह ग्रुपिंग बना के जो है इनका मेन फंक्शन क्या होता है कि सिक्रीट करना, कोई ना कोई सबस्टेंस का सिक्रीशन करते हैं, चाहे वो हार्मोन्स निकाले चाहे एंजाइम्स निकालते हैं बॉडी में, या तो म्यूकस फ्लूइड निकालते हैं, कुछ भी निकालते हैं, सीरस फ्लूइड निकालते हैं। कोई भी अगर चीज का सिक्रीशन अगर हमारे बॉडी में करते हैं तो उसको हम लोग नाम देते हैं ग्लैंडुलर एपिथेलियल। और ग्लैंडुलर एपिथेलियल की बात करते हैं तो ग्लैंडुलर एपिथेलियल को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, on the basis of number of cell, और दूसरे नंबर पे आता है on the basis of duct. Duct means होती है नली, ट्यूब, है ना, कैनाल। यहां पे देखिए on the basis of number of cell, अगर हम नंबर ऑफ सेल के बेस पे अगर डिवाइड करते हैं तो एपिथेलियल के दो पार्ट होते हैं, एक यूनिसेलुलर, एक आता है मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर का मतलब होता है क्या बेटा, जो है सिंगल सेल, दिख रहा है, इसमें सिंगल सेल होगा, और मल्टीसेलुलर में क्या होता है, मोर सेल पाई जाती हैं, ज्यादा से ज्यादा सेल पाई जाती है। जो यूनिसेलुलर होता है इसमें आपका स्पेशली जो सेल आती है जिसको नाम देते हैं गॉबलेट सेल, और एक गॉबलेट सेल क्या करती है, हमारा जो अल्मेंट्री कैनाल है, जो अल्मेंट्री कैनाल पूरा आपको पाया जाता है जिसमें oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक होता है, उस डाइजेस्टिव ट्रैक के इनर लाइनिंग पे आपके लगे रहते हैं गॉबलेट सेल्स, जो म्यूकोसल वॉल में पाया जाता है एक तरह से। और इसका काम क्या होता है कि बॉडी में म्यूकस का सिक्रीशन करते हैं, जिसकी वजह से हमारा फूड आसानी से सरकता हुआ नीचे की तरफ चला जाता है। तो ये गॉबलेट सेल होती हैं जो स्पेशली एलिमेंट्री कैनाल के इनर लाइनिंग में म्यूकोसल वॉल में पाई जाती हैं, है ना। तो ये यूनिसेलुलर होती हैं। बाकी और बॉडी में जितनी भी ग्लैंड होती हैं, बाकी सारी ग्लैंड इस गॉबलेट सेल को छोड़ के बाकी सारी बॉडी में जितनी भी ग्लैंड हैं या सेल हैं जो सिक्रीट करती हैं, सारी की सारी जो है मल्टीसेलुलर ग्लैंड में ही आती हैं। फिर आता है हाँ, number of on the basis of duct. Duct के बेस पे अगर हम डिवाइड करें तो दो पार्ट में डिवाइड होता है बेटा, एक होता है एक्सोक्राइन, एक होता है एंडोक्राइन। एक्सोक्राइन क्या होती है, ये डक्टेड होती है। डक्टेड का मतलब जिसमें डक्ट पाई जाती है, है ना। और एंडोक्राइन जो होती है ये बेटा जो है डक्टलेस होती है। डक्टलेस का मतलब इसमें कोई स्पेशली नली नहीं पाई जाती। ये डक्टलेस जो एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती है वो मोस्टली हार्मोन्स का सिक्रीशन करती हैं और सीधे इसका सिक्रीशन ब्लड में होता है। ब्लड में कुछ रिसेप्टर्स होते हैं, इनका अपना एक स्पेसिफिक टारगेट सेल होता है जहां पे वो एक्ट करता है। तो एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती हैं वो डक्टलेस होती हैं और इसका जो सिक्रीशन होता है वो हार्मोन्स होता है, वो सीधे सिक्रीट होता है किसमें जो है ब्लड में। और जो एक्सो एक्सोक्राइन ग्लैंड होती हैं, ये एक्सोक्राइन ग्लैंड जो होती हैं वो डक्टेड होती हैं, स्पेशली उनकी अपनी एक डक्ट होती है, अपनी एक नली पाई जाती है जो एक जगह से दूसरे जगह तक जो है ट्रांसपोर्ट करने में हेल्पफुल होती है। तो ये डक्टेड होती है। जैसे आपकी डक्टेड में बात करें तो सैलिवरी ग्लैंड हो गई, बाकी और बॉडी में मैक्सिमम जो है डाइजेस्टिव ग्लैंड आएंगी, है ना। तो ये सैलिवरी ग्लैंड हो गई। फिर और आगे जो है और भी जितनी भी डक्ट हैं आपकी जो बॉडी में जिसमें जो डक्ट पाया जाता है, तो और भी जितनी बॉडी में सारी ग्लैंड हैं, है ना, उनकी सब अपना स्पेशल कुछ नली पाई जाती है, कुछ ल्यूमेंस पाए जाते हैं कि जो एक्सोक्राइन ग्लैंड में ही आते हैं। इंडोक्राइन ग्लैंड की अगर हम बात करते हैं तो इंडोक्राइन ग्लैंड में जो स्पेशली ग्लैंड है, जैसे आपका जो है पीनियल ग्लैंड हो गया जो ब्रेन में लोकलाइज होता है, फिर आपका पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, है ना, पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड के बाद कुछ स्पेशली आपकी जो है जैसे थायराइड ग्लैंड हो गया, है ना, थायराइड, थाइमस और एड्रिनल ग्लैंड, एड्रिनल ग्लैंड और बाकी स्पेशली जितनी भी ये ग्लैंड हैं ये सब इंडोक्राइन ग्लैंड में आती हैं। तो ये सब आपकी ग्लैंड जो होती हैं बेटा क्या होती हैं, इंडोक्राइन ग्लैंड में होती हैं। एक और ग्लैंड आती है जिसको हम लोग स्पेशली जो है आ, कहते हैं हेट्रोक्राइन ग्लैंड, या इसी को बेटा हम लोग नाम देते हैं मिक्स्ड ग्लैंड बोलते हैं, है ना, मिक्स्ड ग्लैंड, या इसी को हम लोग नाम देते हैं exo endocrine gland, exo endocrine ग्लैंड, और इसमें स्पेशली एक ग्लैंड आती है जिसका नाम क्या है, पैंक्रियास। पैंक्रियास दोनों नेचर का होता है, है ना, एक्सो और इंडोक्राइन पार्ट दोनों होता है इसमें, आपको दिख रहा है। लगभग ये एक से दो परसेंट केवल पार्ट इसका इंडोक्राइन का होता है, बाकी सारा पार्ट एक्सोक्राइन का पार्ट होता है, ये याद रखिएगा। इंडोक्राइन का पार्ट वन से लेकर टू परसेंट आपका इंडोक्राइन का होता है, बाकी सारा पार्ट इसका एक्सोक्राइन का। इसमें कुछ पैंक्रियाटिक एसिनाई पाए जाते हैं जो पैंक्रियाटिक जूस का सिक्रीशन करते हैं, जिसमें आपके एंजाइम पाए जाते हैं, है ना चीजें। तो ये आपको मिक्स ग्लैंड में आती है, हेट्रोक्राइन ग्लैंड में आती है पैंक्रियास। इसके बाद देखिए हम लोग सेल जंक्शन पढ़ते हैं। सेल जंक्शन क्या होता है, एक तरह से जो पड़ोस की जो सेल होती हैं, हमारी एपिथेलियल का जब फॉर्मेशन होता है, Epithelial Tissue का जब फॉर्मेशन होता है, तो उसमें जो सेल होंगी वो बेटा जो है ऐसे अरेंज होती है पूरा, और जब ऐसे अरेंज होंगी बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर ऐसे उनका अरेंजमेंट होगा, जब अरेंजमेंट होगा तो उनके बीच में क्या होता है कि जो नेबरिंग सेल होती हैं, जो पड़ोस की सेल होती हैं, उस पड़ोस की सेल में क्या होता है कि सेल के बीच में जंक्शन पाया जाता है, जिसको नाम देते हैं सेल जंक्शन बोलते हैं, है ना। और ये सेल जंक्शन आपके जो है कितने टाइप्स के होते हैं बेटा, जो है थ्री टाइप्स के होते हैं, tight junction, adhering junction, gap junction. दिख रहा है आपको जो है, जो टाइट जंक्शन होता है स्टॉप लीकिंग, ये क्या होता है कि ये सेल और सेल के बीच में एक ऐसे जंक्शन होते हैं, वहां से कोई मटेरियल को ये लीक करने नहीं देंगे, है ना, रोक देते हैं, स्टॉप कर देते हैं सारे, चाहे वो माइक्रो मॉलिक्यूल्स हो चाहे मैक्रो मॉलिक्यूल्स हो, किसी भी मॉलिक्यूल्स को वहां से एंट्री करने नहीं देंगे, उसको नाम देते हैं टाइट जंक्शन बोलते हैं। एडहरिंग जंक्शन क्या करता है और गैप जंक्शन, एडहरिंग जंक्शन क्या करता है कि माइक्रो जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको जाने देता है, और जो बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं उसको रोक देता है, तो उसको बोलते हैं एडहरिंग जंक्शन बोलते हैं। और जो गैप जंक्शन होता है ये क्या होता है, नाम ही है गैप, गैप का मतलब इसमें काफी ज्यादा गैपिंग होगी, तो ये माइक्रो मॉलिक्यूल्स के साथ साथ जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको भी आने जाने देता है, तो उसको नाम देते हैं कौन सा बेटा जो है गैप जंक्शन बोलते हैं। तो ये तो हो गया आपका जो है एपिथेलियल जंक्शन जिसको बोलते हैं, ये हो गया एपिथेलियल जंक्शन। अब बात करते हैं हम लोग जो है Connective tissue की। देखिए ये आपको दिख रहा है Connective tissue, है ना। तो Connective tissue क्या होता है कि Connective tissue, कनेक्टिव का मतलब ही होता है कनेक्शन, कनेक्शन का मतलब सपोर्ट करना, एक तरह से बॉडी को प्रोटेक्शन देना, अटैचमेंट देना, सारा चीजें। Connective tissue जो होते हैं वो ढेर सारे फाइबर से मिलके बने होते हैं। जो Connective tissue होगा वो किससे किससे मिलके कंपोज्ड होता है, है ना, कंपोज्ड किससे किससे होगा, एक आपकी सेल्स होंगे, दूसरे नंबर पे आपके फाइबर्स होंगे, और तीसरे नंबर पे आपका होता है ग्राउंड सबस्टांसेस।
है ना, ग्राउंड सबस्टांसेस होते हैं एक तरह से, है ना। ये दिख रहा है आपको जो है फाइबर्स, सेल्स और ग्राउंड सबस्टांस। तो Connective tissue में तीन पार्ट्स होते हैं, है ना, सेल्स, फाइबर्स और ग्राउंड सबस्टेंस। जो सेल्स होती हैं उसमें different type of the cells होती हैं, जैसे फाइब्रोब्लास्ट सेल हो गई जो फाइबर्स बनाती हैं, एडिपोसाइट सेल हो गई जो फैट का स्टोरेज करते हैं, प्लाज्मा सेल हो गई जो एंटीबॉडीज का जो फॉर्मेशन करते हैं, ढेर सारे एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन करती हैं, या फिर कुछ मैक्रोफेजेस सेल हो गई जो इंगल्फ करती हैं, फॉरेन पार्टिकल्स को इंगल्फ कर ले जाती हैं। तो ऐसे ढेर सारे जो है टाइप की सेल आपकी जो है Connective tissue में पाई जाती है। इसके बाद आता है फाइबर्स। जो Connective tissue के जो फाइबर्स होते हैं वो तीन तरह के फाइबर्स पाए जाते हैं। एक होता है आपका कोलेजन फाइबर, और एक होता है इलास्टिन फाइबर, एक होता है रेटिकुलिन फाइबर। तो तीन तरह के फाइबर पाए जाते हैं, कोलेजन फाइबर, इलास्टिन फाइबर और रेटिकुलिन फाइबर। जो कोलेजन फाइबर होता है वह व्हाइट कलर के फाइबर्स होते हैं और बॉडी में मोस्ट एबंडेंट होते हैं, और जो कोलेजन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। अगर क्वेश्चन पूछता है कि Animal Kingdom में सबसे मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन का नाम बताइए जो बॉडी में पाया जाता है, तो बोलेंगे कोलेजन प्रोटीन। क्योंकि बॉडी में कोलेजन फाइबर के जो कंटेंट होते हैं वो ज्यादा होते हैं, तो जब कंटेंट ज्यादा होंगे तो जाहिर सी बात है कोलेजन प्रोटीन भी बॉडी में ज्यादा होगा। तो कोलेजन जो प्रोटीन होते हैं वो व्हाइट कलर के फाइबर्स होते हैं, कोलेजन फाइबर। इलास्टिन फाइबर जो होते हैं वो येलो कलर में होते हैं, रेटिकुलिन जो फाइबर्स होता है वो रेड कलर में अपीयर्स होते हैं। तो ये तीन तरह के आपके फाइबर्स पाए जाते हैं बॉडी में और तीनों अलग-अलग प्रोटीन से मिलकर बना होता है। कोलेजन फाइबर कोलेजन प्रोटीन से बना होगा, इलास्टिन फाइबर इलास्टिन प्रोटीन से बना होगा, रेटिकुलिन फाइबर जो है रेटिकुलिन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। जो कोलेजन फाइबर्स होते हैं वो अनब्रांच होते हैं, बाकी दोनों फाइबर जो होते हैं वो ब्रांच होते हैं। बॉडी को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम कौन करता है? कोलेजन फाइबर करता है। इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है इलास्टिन फाइबर। रेटिकुलिन फाइबर जो होता है एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, फ्रेम देता है जहां पे कोई भी ऑर्गन लोकलाइज होता है, है ना। तो इतने तरह के जो ये फाइबर्स हो गए। यहां पे देखिए Connective tissue को हम कितने पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ते हैं बेटा, जो तीन पार्ट्स में। एक होता है लूज Connective tissue, एक होता है डेंस Connective tissue, एक होता है स्पेशल Connective tissue. जो लूज Connective tissue होता है, इस लूज Connective tissue में क्या होता है कि जो फाइबर्स होते हैं वो लूजली पैक होते हैं, लूजली पैक होते हैं, ढीले ढाले पैक होते हैं, तो इसको बोलते हैं loose connective tissue. Loose connective tissue के दो पार्ट आते हैं, एक होता है एरियोलर और एक होता है एडिपोस। एरियोला मीन्स होता है space, areolar connective tissue, adipose connective tissue. Areolar connective tissue जो होता है वो बिलो स्किन, एक तरह से स्किन के नीचे पाया जाता है, स्किन के नीचे पाया जाता है। और जो एडिपोस Connective tissue होता है ये कई जगह पाया जाता है, एक तो बेनिथ स्किन है ना, बेनिथ स्किन, ये बेटा स्किन के नीचे भी पाया जाता है, अराउंड विसराज, जो बॉडी के जितने विसराज आर्गन होते हैं विसराज, और अराउंड आई बॉल, जो आई बॉल होता है उसके चारों तरफ भी आपके जो है एडिपोज Connective tissue होते हैं, फैट का डिपोजिशन होता है। बेनीथ द स्किन, जो स्किन होती है, स्किन को निकालेंगे तो स्किन के नीचे आपके फैट्स लगे रहते हैं, उसी के नीचे आपके एरियोलर Connective tissue भी पाया जाता है। और अराउंड विसरा, विसरा का मतलब होता है बॉडी के इंटरनल ऑर्गन, चाहे वो स्टमक हो गया, चाहे आपके जो है किडनी हो गए, चाहे लीवर हो गए, चाहे स्प्लीन हो गया, चाहे लार्ज इंटेस्टाइन, चाहे स्प्लीन स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, तो जितने भी हमारे आर्गन्स पाए जाते हैं उनके आर्गन के चारों तरफ फैट डिपॉजिट होता है, जिसकी वजह से जो है उनको एक प्रोटेक्शन मिलता है। जितने भी विसराज, विसराज का मतलब होता है इनर आर्गन, इंटरनल आर्गन जो होते हैं बॉडी के, है ना। Adipose connective tissue, dense connective tissue, dense का मतलब होता है घना, एक तरह से पूरा कंपैक्टली पैक होते हैं। इसमें जो फाइबर्स होते हैं वो कंपैक्टली पैक होते हैं डेंस Connective tissue में। और इसके जो है दो पार्ट आते हैं, एक रेगुलर, एक आता है इरेगुलर। रेगुलर का मतलब रेगुलरली पैटर्न में अरेंज होते हैं, जो इसमें कोलेजन फाइबर्स होते हैं वो रेगुलर पैटर्न में, है ना, अरेंजमेंट होता है। और इसमें इरेगुलर पैटर्न में अरेंजमेंट होता है। इरेगुलर में, इरेगुलर में एग्जाम्पल बेटा आता है क्या चीज जो है, स्किन आता है, है ना, इरेगुलर में स्किन आता है। और जो आपका रेगुलर Connective tissue होता है, रेगुलर Connective tissue, इसमें आपके दो चीजें आती हैं, एक आता है जिसको हम लोग नाम देते हैं टेंडन और एक आता है लिगामेंट। टेंडन और लिगामेंट, जो टेंडन होता है ये किसको कनेक्ट करता है बेटा, जो है लिगामेंट जो होता है वो बोन टू बोन को कनेक्ट करता है, और जो टेंडन होता है बोन टू मसल्स को कनेक्ट करता है, बोन टू मसल्स। और जो लिगामेंट होते हैं वो बोन टू बोन को कनेक्ट करते हैं, बोन टू बोन। तो लिगामेंट क्या करता है, बोन को बोन से कनेक्ट करता है। जैसे एक फिगर भी आपको जो है यहाँ पे बना देते हैं, देख लीजिए। जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसे सपोज that कि इस तरह से कोई बोन है, है ना, और यहाँ से देखिए जो है ये बोन है और यहाँ से आपको जो है दूसरी बोन लगी है ऐसे, है ना, तो यहाँ पे ये ऐसे अटैचमेंट होता है, दिख रहा है, इसको बेटा हम लोग नाम देते हैं लिगामेंट बोलते हैं। तो ये लिगामेंट हो गया। और जो आ, मसल्स की कवरिंग होती है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे ये मसल्स है, तो जो मसल्स लगे रहते हैं ये व्हाइट कलर के कोलेजन फाइबर से ऐसे जो अटैच होता है, है ना, ऐसे दिख रहा है, जो बोन से अटैच होते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं क्या, टेंडन बोलते हैं, है ना। तो इसको हम लोग नाम देते हैं क्या चीज जो है, टेंडन बोलते हैं। तो ये आपको दिख रहा है, इसको हम लोग नाम देते हैं टेंडन। तो जो व्हाइट कलर के होते हैं उनको टेंडन बोलते हैं, और जो ये आपका मसल्स है, जो मसल्स अटैच होता है बोन से, उसको हम लोग नाम देते हैं क्या चीज जो है, ये टेंडन बोलते हैं, मसल्स जो बोन से कनेक्ट होती हैं। तो कहेंगे कि जो टेंडन जो है बोन को मसल से कनेक्ट करता है या मसल्स को बोन से कनेक्ट करता है, और जो लिगामेंट होता है वो बोन को बोन से कनेक्ट करता है, तो इसको लिगामेंट बोलते हैं। लिगामेंट जो होता है वो येलो फाइबर से मिलकर बना होता है, मतलब येलो फाइबर का मतलब इलास्टिन फाइबर से, है ना, ये आ, येलो फाइबर से मिलकर बना होता है, इसको एक तरह से इलास्टिन फाइबर बोलेंगे, है ना, इलास्टिन फाइबर से। और जो टेंडन होता है वो व्हाइट फाइबर से मिलकर बना होता है, एक तरह से कोलेजन फाइबर। देख रहा, कोलेजन फाइबर जो होंगे वो किस कलर के फाइबर होंगे बेटा, जो व्हाइट कलर के फाइबर होंगे। टेंडन बोन मसल्स को बोन से कनेक्ट करेगा, है ना, और जो लिगामेंट होगा वो कनेक्ट करेगा किसको, बोन टू बोन को। लिगामेंट येलो फाइबर्स होता है जो इलास्टिन फाइबर से मिलकर बनता है, और जो कोलेजन फाइबर्स होते हैं वो व्हाइट कलर के फाइबर्स होते हैं, वो टेंडन्स को बनाते हैं पूरा, है ना। चलिए आगे देखिए, फिगर आपको दिख रहा होगा, ये लूज Connective tissue के पार्ट हैं। ये लूज Connective tissue में ये आपको दिख रहा है एडिपोस Connective tissue है, एडिपोस Connective tissue जिसमें ये फैट स्टोरेज एरिया है, ये न्यूक्लियस है, ये आपको जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिख रहा है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। यहाँ पे देखिए ये आपको दिखेगा, ये एरियोलर Connective tissue है, है ना, एरियोलर Connective tissue है जिसमें आपके माइक्रोफाइजेस होती हैं। माइक्रोफाइजेस जो सेल होती हैं वो क्या करती हैं, इंगल्फ करती हैं फॉरेन पार्टिकल्स को, इंगल्फ करती हैं एक तरह से जो है पैथोजेंस को, जितने भी फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं, है ना, वो सारे पैथोजेंस को इंगल्फ करती हैं। ये फाइब्रोब्लास्ट हैं जो फाइबर्स बनाती हैं सेल, यहाँ पे आपको दिख रहा है इस तरह से ये फाइबर्स हैं, that is a collagen fibre. ये मास्ट सेल होता है, मास्ट सेल जो डब्ल्यूबीसी होती है जिसका नाम होता है बेटा बेसोफिल्स। डब्ल्यूबीसी जो होती है जिसमें एक डब्ल्यूबीसी होती है बेसोफिल्स, उसी का पार्ट होता है ये मास्ट सेल। और ये मास्ट सेल क्या करता है, थ्री सबस्टेंस का सिक्रीशन करता है, है ना। एक होता है हिपैरिन, एक होता है हिपैरिन, एक होता है हिस्टामाइन, एक होता है सीरोटोनिन। तो ये जो आपको दिख रही है मास्ट सेल, ये तीन चीजों का सिक्रीशन करते हैं। एक होता है हिपैरिन, और एक होता है हिस्टामाइन, और एक होता है सीरोटोनिन, है ना। हिपैरिन एंटीकोगुलेंट होता है, एंटीकोगुलेंट। जो हिस्टामाइन होता है ये वैसोडायलेटर होता है जो ब्लड वेसल्स को फैलाता है, और जो सीरोटोनिन होता है ये वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है जो ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है। वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर, सीरोटोनिन वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर जो ब्लड वेसल को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, जो हिस्टामाइन होता है ब्लड वेसल को डायलेट करता है, हिपैरिन एंटीकोगुलेंट होता है जो ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है, ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है। हम लोगों के बॉडी में ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड क्यों नहीं क्लॉट करता है? क्योंकि उसमें हिपैरिन पाया जाता है। और ए डब्ल्यू बी सी की जो बेसोफिल्स होती हैं, जिसको ग्रेनुलोसाइट सेल बोलते हैं एक तरह से, तो जो ग्रेनुलोसाइट्स होती हैं उसी का एक पार्ट होता है जिसको हम लोग नाम देते हैं बेसोफिल्स। उसी बेसोफिल्स का एक पार्ट होता है मास्ट सेल, जो थ्री सबस्टेंस का सिक्रीशन करता है, एक हिपैरिन, हिस्टामाइन और सीरोटोनिन। जो हिपैरिन होता है वो आपका जो है एंटीकोगुलेंट होता है जो ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है ब्लड वेसल्स के अंदर। जो हिस्टामाइन होता है वैसोडायलेटर होता है जो ब्लड वेसल को फैला देता है, और जो सीरोटोनिन होता है वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है जो ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है। क्लियर है? चलिए ये देखिए जो डेंस Connective tissue है, इस डेंस Connective tissue में आपको दिख रहा होगा ये रेगुलर Connective tissue है और ये आपको दिख रहा है irregular connective tissue. Irregular connective tissue, जो रेगुलर Connective tissue होता है इसमें दो हमने बताया एग्जांपल आपको, एक टेंडन और दूसरा कौन सा बेटा जो है लिगामेंट, टेंडन और लिगामेंट। और इसमें एग्जांपल हमने आपको बताया स्किन, ठीक है। तो ये आपको दिख रहा है रेगुलर और कौन सा जो है इरेगुलर Connective tissue. ये डेंस Connective tissue है, डेंस का मतलब इसमें जो कोलेजन फाइबर कॉम्पैक्टली पैक होंगे। इसके बाद देखिए आता है स्पेशल Connective tissue. इस स्पेशल Connective tissue में आप अगर बात करते हैं तो एक कार्टिलेज आता है। कार्टिलेज क्या होती है, हम लोगों की बॉडी में फ्लेक्सिबल होती है, फ्लेक्सिबल और प्लीएबल होती है। प्लीएबल का मतलब जो है जिसको मोड़ा जा सके, due to low content of calcium ion, due to low content of क्या चीज जो है कैल्शियम आयन। हमारा जो कार्टिलेज होता है उस कार्टिलेज में कैल्शियम का कंटेंट बहुत कम होता है, जिसकी वजह से वो फ्लेक्सिबल होती हैं और प्लीएबल मतलब जिसको मोड़ा जा सके। इसमें कैल्शियम का डिपोजिशन कम होता है इसलिए फ्लेक्सिबल और प्लीएबल होती है। जैसे हमारा ये ईयर पिन्ना हो गया, हाँ, और नाक का ये जो नेजल सेप्टम होता है, नेजल सेप्टम, ये भी आपका कार्टिलेज से, जो ट्रैकिया की C shape of hyaline cartilage होती है भी, जो हमारी रिब्स होती हैं जो स्टर्नम से अटैच होती हैं वहां भी हाइलिन कार्टिलेज पाया जाता है। बॉडी के जितने ज्वाइंट्स होते हैं वो सारे ज्वाइंट्स पे आपके हाइलिन कार्टिलेज लगे होते हैं। जो हमारी वर्टिब्री होती है, रीढ़ की हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी में इंटरवर्टिब्रल डिस्क पाया जाता है जिसके अंदर आपके कार्टिलेज लगते हैं। जो हमारी कमर की हड्डी है जिसमें आपके पाए जाते हैं प्यूबिस सिम्फाइसिस, वहां भी आपके कार्टिलेज लगते हैं। जो स्कल है जिसके बीच में आपका सूचर पाया जाता है वहां पे भी आपको जो कार्टिलेज लगती है। तो हम लोग की बॉडी में कार्टिलेज जो है ढेर सारी जो कार्टिलेज होती हैं, लेकिन कुछ कार्टिलेज ऐसी होती हैं जो फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती हैं एक तरह से, और ज्यादातर ये फ्लेक्सिबल होती भी हैं। जैसे ये ट्रैकिया को आप दबा सकते हैं, इलास्टिन ईयर पिन्ना को भी दबा सकते हैं, मोड़ सकते हैं इसको। फिर ये आपका जो नेजल सेप्टम होता है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये भी आपका कार्टिलेज से मिलकर बना होता है, है ना। तो ये आपको जो है कार्टिलेज दिखती है, देखिए कार्टिलेज है और ये फ्लेक्सिबल नेचर की होती हैं। तो इसमें आप, अ, कार्टिलेज के एग्जाम्पल की बात करेंगे तो मैंने आपको बताया ईयर पिन्नी या ईयर पिन्ना, फिर नेजल सेप्टम जो नेजल चैम्बर को सेपरेट करता है, फिर उसके बाद C shape trachea, C shape of trachea between ribs and sternum. तो हम लोगों की बॉडी में ढेर सारी कार्टिलेज लगती है, सबका अपना अलग अलग नाम होता है। जैसे ईयर पिन्ना इलास्टिन कार्टिलेज से बना होता है, है ना। एपिग्लॉटिस आपकी जो है वो भी इलास्टिन कार्टिलेज से बनी होती है। यूस्टेशियन ट्यूब भी इलास्टिन कार्टिलेज से मिलकर बना होता है। जो नेजल सेप्टम होता है हाइलिन कार्टिलेज से, C shape of hyaline cartilage. यहाँ पे भी जितने भी ज्वाइंट्स होते हैं वहाँ पे हाइलिन कार्टिलेज। जो स्टर्नम और रिब्स के बीच में लगता है हाइलिन कार्टिलेज। जो प्यूबिस सिम्फाइसिस होता है उसमें फाइब्रस कार्टिलेज। जो सूचर होता है स्कल का उसमें आपका फाइब्रस कार्टिलेज पाया जाता है। तो ये हमारे जो है पार्ट है कार्टिलेज के। तो ये सारे कार्टिलेज आपके जो है एक तरह से स्पेशल Connective tissue में आते हैं। तो कार्टिलेज होता है बेटा, एक कार्टिलेज की जो सेल होती है उसको कॉन्ड्रोसाइट बोलते हैं, यहाँ पे दिख रहा है। और इसका कार्टिलेज का स्टडी जिसमें करते हैं उसको बोलते हैं हम लोग कॉन्ड्रियोलॉजी बोलते हैं, कॉन्ड्रियोलॉजी। इसमें जो ऐसे मैट्रिक्स होता है, जो कार्टिलेज में मैट्रिक्स होता है, उस मैट्रिक्स को हम लोग नाम देते हैं कॉन्ड्रीन बोलते हैं। ये इसका मैट्रिक्स होता है, प्रोटीनियस स्ट्रक्चर होता है। कार्टिलेज को खाएंगे तो उसमें जो प्रोटीन मिलेगा कॉन्ड्रीन आपको, है ना, ये इसका मैट्रिक्स पार्ट होता है। तो ये कोलेजन फाइबर्स इसमें अरेंजमेंट आपको दिख रहा है ऐसे, है ना। तो ये आपका जो है कार्टिलेज हो गया। और इसके बाद ये देखिए बोन्स है, बोन्स को हम लोग मेडिकल साइंस में नाम देते हैं ऑस्टिया बोलते हैं इसको। और इसका जिसमें स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं बेटा जो है ऑस्टियोलॉजी बोलते हैं। तो बोन्स का स्टडी हम ऑस्टियोलॉजी में बोलते हैं। ये देखिए एक लॉन्ग बोन है, है ना। जब हम ऐसे पंजे पे ऐसे करके खड़ा होते हैं that is a supine position, इसको बोलते हैं सुपाइन पोजीशन बोलते हैं बेटा। और इस सुपाइन पोजीशन में हमारे बोन्स के जो है दो एंड पाए जाते हैं, ऐसे हम खड़े हुए that is a supine position. पंजे पे हम लोग जो है नीचे जो है पंजे पे सोल पे अगर खड़े होते हैं तो उसको नाम देते हैं सुपाइन पोजीशन। ये मेडिकल एक तरह से जो है वर्ड है, टर्म है सुपाइन पोजीशन। और इस सुपाइन पोजीशन में बोन्स को अगर देखेंगे तो उसमें आपके अपर एंड और लोअर एंड पाए जाते हैं। तो बोन्स के कितने एंड पाए जाते हैं बेटा? दो एंड। एक आपको दिख रहा है जो है अपर एंड यहाँ पे, और नीचे की तरफ आपका पाया जाता है कौन सा जो है लोअर एंड, है ना। तो जो अपर एंड होता है उस अपर एंड के हेड वाले पार्ट को और लोअर एंड के हेड वाले पार्ट को हम लोग नाम देते हैं, मेडिकल वर्ड है दैट इज द एपीफाइसिस, उसको नाम देते हैं एपीफाइसिस, या तो इसी को नाम देते हैं हेड ऑफ बोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा जो है head of bone, head of bone, या तो इसी को नाम देते हैं रेड बोन मैरो।
रेड बोन मैरो बोलते हैं। तो किसी भी लॉन्ग बोन का जो अपर एंड और लोअर एंड होता है उसी को एपिफाइसिस बोलते हैं, और ये एपिफाइसिस को ही रेड बोन मैरो बोलते हैं, जहां पे आपका ब्लड का फॉर्मेशन होता है, जिसमें स्टेम सेल पाई जाती हैं जो ब्लड के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होती है। तो head of long bone, upper end और lower end, that is called epiphysis. तो नीचे भी आपका क्या होगा बेटा जो है एपिफाइसिस होगा, है ना। तो नीचे की तरफ भी एपिफाइसिस होगा। जो ये नेक रीजन होता है, यहाँ पे आपको दिख रहा है ये वाला जो रीजन होता है, इसको हम लोग नेक रीजन बोलते हैं, और नेक रीजन को हम लोग नाम देते हैं क्या, मेटाफाइसिस बोलते हैं, मेटाफाइसिस या इसी को नेक रीजन बोलते हैं। यहां नीचे भी आपका जो है मेटाफाइसिस होगा, मेटाफाइसिस दिख रहा है, या ये नेक रीजन होगा, नेक रीजन। और इस दोनों, जैसे हमने ये बोन्स बनाया तो इस बोन्स में अपर एंड और लोअर एंड होगा, तो अपर एंड में भी एपिफाइसिस, नीचे भी एपिफाइसिस, ऊपर भी नेक, नीचे भी नेक होगा। Neck is a surgical point, है ना। जब किसी भी बोन्स अगर कहीं से फ्रैक्चर करती है तो ज्यादातर किस रीजन से फ्रैक्चर करती है आपका जो नेक रीजन से, है ना। इसको सर्जिकल नेक बोला जाता है, फ्रैक्चर पॉइंट होती है, natural fracture point is neck, है ना। ये मेटाफाइसिस होती है। तो दो मेटाफाइसिस ऊपर और नीचे को मिला के हम लोग नाम देते हैं क्या है बेटा जो है इसको बोलते हैं, यहाँ पे देखिए ये जो बीच वाला जो सिलेंड्रिकल पार्ट आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसको हम लोग नाम देते हैं क्या चीज, इसको बोलते हैं शाफ्ट बोलते हैं, या तो इसी को नाम देते हैं हम लोग जो है डायाफाइसिस। डायाफाइसिस इसके अंदर आपका जो खाली जगह होता है जिसको हम लोग नाम देते हैं क्या, बोन मैरो बोलते हैं इसको, बोन मैरो, खाली जगह। मैरो मतलब होता है खाली जगह जिसमें कैल्शियम और फास्फोरस भरे होते हैं इसमें जो बोन्स में। और इस बोन्स को अगर हम ट्रांसवर्सली काटते हैं तो बोन्स को जब ट्रांसवर्सली काटेंगे तो देखिए ये जो खाली जगह है that is the bone marrow, और इसकी जो ये थिकनेस दिख रही है बोन्स की, ये जो थिकनेस होगी बोन्स की जो थिकनेस होगी उसको बोलते हैं कंपैक्ट बोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा जो है उसको कंपैक्ट बोन बोलते हैं। तो ये दिख रहा है आपको जो है ये सारा स्ट्रक्चर आपका किसका हो गया जो है बोन्स का। तो किसी भी बोन का जो हेड होता है उसको हम लोग नाम देते हैं एपिफाइसिस, नीचे भी एपिफाइसिस होगा, या उसी को हम लोग बोलते हैं रेड बोन मैरो भी बोलते हैं, या हेड ऑफ बोन बोलते हैं, हेड ऑफ बोन बोलेंगे। यहाँ जो रीजन होता है that is a neck region, यहाँ भी रीजन होगा neck, that is a metaphysis. बीच का जो पार्ट होगा दो मेटाफाइसिस के बीच में उसको हम लोग नाम देते हैं बॉडी, या तो शाफ्ट या तो डायाफाइसिस बोलते हैं। जो ये हमारा हेड होता है इसको ये स्पंजी टाइप का होता है, that is a cancellous bone बोलते हैं उसको, कॉन्सिलस बोन। और जो हमारा बीच का जो थिक पोर्शन होता है, जो बोन की कंपैक्टी जो है डिसाइड करती है, थिकनेस डिसाइड करती है, बोन्स कितनी मजबूत है, वो आपका कौन सा जो है टिश्यूज होता है, कंपैक्ट टिश्यू या द कंपैक्ट बोन बोला जाता है। क्लियर है। और बीच का जो खाली जगह होता है उसको नाम देते हैं बोन मैरो। अब देखिए एक चीज और, जैसे कि हमने ये लॉन्ग बोन है, इस लॉन्ग बोन का ट्रांसवर्स सेक्शन कटा हुआ है, ये दिख रहा है आपको जो, तो जो ऐसे बोन कटा है, ऐसे स्ट्रक्चर है, इस दिख रहा है, ये बीच में खाली जगह है, इसमें क्या होता है कि ऐसे कुछ इसके मैट्रिक्स एरिया होती है, उस मैट्रिक्स को हम लोग नाम देते हैं ओसिन बोलते हैं, है ना। जो बोन का जो मैट्रिक्स एरिया होता है उसको नाम देते हैं ओसिन। यही ओसिन क्या होती है कि बोन्स में एक कॉन्सेंट्रिक रिंग में फैला होता है, उस कंसेंट्रिक रिंग को नाम देते हैं लैमिली, और प्रत्येक लैमिली की जो छोटी छोटी कैनाल होती है उसको नाम देते हैं लाइकुनी बोलते हैं, ये लाइकुनी बोलते हैं। और ये लाइकुनी भी पतली पतली और कैनाल बनाती है जिसको नाम देते हैं कैनालिकुलाई बोला जाता है। क्या बोलते हैं उसको? कैनालिकुलाई बोला जाता है उसको। तो तीन पार्ट होते हैं, तो याद रखिएगा कि जो ओसिन होता है वो कंसेंट्रिक रिंग में फैला होता है, और जो कंसेंट्रिक रिंग में फैला होता है उसको बोलते हैं लैमिली, और जो लैमिली होती है उस लैमिली की जो छोटी कैनाल होती है उसको लैकुनी बोलते हैं, और प्रत्येक लैकुनी जो है छोटी छोटी और कैनाल बनाती है, स्मॉलेस्ट कैनाल, जिसको नाम देते हैं कैनालिकुलाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैनालिकुलाई। और हम लोगों के बॉडी में जो है, और ये जो लॉन्ग बोन होती है हम लोगों की, इस लॉन्ग बोन में जो मैमेलियन लॉन्ग बोन होती है उसमें लॉन्गिट्यूडनल कुछ लंबी लंबी ऐसे कैनाल पाई जाती है, है ना, उसको नाम देते हैं हैवर्सियन कैनाल बोलते हैं, जो एक मैमेलियन बोन का स्पेशल कैरेक्टर होता है। ये हैवर्सियन कैनाल होती है, और ये हैवर्सियन कैनाल बीच बीच में ऐसे ट्रांसवर्सली कनेक्ट होती है, इसको नाम देते हैं हम लोग वोल्क्समैन कैनाल बोलते हैं। वोल्क्समैन साइंटिस्ट का नाम था, हैवर्सियन साइंटिस्ट का नाम था। तो ये स्पेशल कैरेक्टर आपका मैमेलियन बोन की होती है, ना तो किसी बर्ड्स में नहीं पाई जाती है। जो बर्ड्स होते हैं, जो एविल्स होते हैं, उनकी जो बोन्स होती है, जो बोन मैरो होता है वो हॉलो होता है, खाली होता है, और उन लोगों में हैवर्सियन कैनाल या वोल्क्समैन कैनाल नहीं पाई जाती है। और ये मैमेलियन बोन का ही स्पेशल कैरेक्टर होता है हैवर्सियन कैनाल का पाया जाना। जो बोन्स होती है, इस बोन्स के ऊपर की तरफ जो कवरिंग होती है एक तरह से, उसको नाम देते हैं पेरीऑस्टियम। जो बोन्स होता है, इस बोन्स की बेटा जो कवरिंग होती है ऐसे, और इसी कवरिंग को हम लोग नाम देते हैं, जो बोन्स की कवरिंग बनाती है ऐसे, दिख रहा है आपको। और तो ये जो बोन्स की कवरिंग होती है, और इसी को नाम देते हैं पेरीऑस्टियम बोलते हैं, पेरीऑस्टियम। और जो बोन्स की इनर लाइनिंग बनाती है, बोन्स की इनर लाइनिंग, उसको नाम देते हैं क्या बेटा जो है इंडोऑस्टियम बोलते हैं। और इसके बीच में ये जो कंपैक्ट होती है, कंपैक्ट बोन है, जिसके अंदर सारा जो है ओसिन फैला होता है कंसेंट्रिक रिंग में, इसी में आपकी जो है लंबी लंबी ऐसे हाइवर्सियन कैनाल भी पाई जाती है, है ना, और बीच बीच में इंटरकनेक्टेड होती है, जिसको नाम देते हैं वोल्क्समैन कैनाल बोला जाता है, है ना, क्लियर है। और जो बोन फॉर्मिंग सेल होती है उसको नाम देते हैं ऑस्टियोब्लास्ट। जो बोन फॉर्मिंग सेल होती हैं उसको नाम देते हैं ऑस्टियोब्लास्ट बोलते हैं। जो बोन फॉर्मिंग सेल होती हैं, ये बोन फॉर्मिंग सेल, जो बोन फॉर्मिंग सेल होती हैं उसको ऑस्टियोब्लास्ट बोलते हैं, और यही ऑस्टियोब्लास्ट कन्वर्ट हो जाती हैं ऑस्टियोसाइट में, जो डिवाइड नहीं करती हैं बाद में, और ये सिक्रीशन करना चालू कर देते हैं किसका, सिक्रीट ओसिन। जो बोन्स का जो मैट्रिक्स होता है उस मैट्रिक्स का सिक्रीशन जो होता है वो ऑस्टियोसाइट सेल से होता है। और जो ऑस्टियोब्लास्ट होते हैं इसमें माइटोसिस होता है, है ना। जब ये माइटोसिस होगा, फिर से सुन लीजिए, जो ऑस्टियोब्लास्ट होती हैं ये बोन फॉर्मिंग सेल होती है। जैसे हम लोगों के जो बोन्स में ग्रोथ होता है और थिकनेस जो बढ़ती है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है ऑस्टियोब्लास्ट रिस्पॉन्सिबल होती है। और जब यही ऑस्टियोब्लास्ट जब, अ, डिवाइड होते होते जब नॉन डिवाइडिंग सेल में कन्वर्ट हो जाती है कि उसके बाद फिर से डिवाइड होना उनका बंद हो जाता है, तो उसको बोलते हैं ऑस्टियोसाइट। जैसे कि एग्जांपल हम आपको बता दे रहे हैं ऐसे, जैसे मान लीजिए कि ये कोई सेल है, ये ऑस्टियो ये डिवाइड कर रही है, तो ये माइटोसिस सेल डिवीजन होगा, दो सेल में कन्वर्ट हो गई मान लीजिए, है ना, और ये वाली सेल जो है ऐसे कंटिन्यू डिवाइड हो रही है, तो ये जो डिवाइड होती जाएंगे उसको बोलेंगे ऑस्टियोब्लास्ट, और जिसका डिवीजन रुक जाता है उसको बोलते हैं ऑस्टियोसाइट बोलते हैं। अब क्लियर हुआ? और यही ऑस्टियोसाइट जो है सिक्रीशन करेंगे किसका, जो है ओसिन का, जो बोन का मैट्रिक्स बनाता है। अगला देखिए आता है मस्कुलर टिश्यू, इसके ओरिजिन क्या, मेसोडर्मल। मेसोडर्मल जो हम लोगों के बॉडी में मसल्स होती हैं, ये पूरी मसल्स 40 टू 50% पार्ट बनाती हैं बाय वेट। वेट के हिसाब से अगर देखोगे आप तो हम लोगों के बॉडी की ये कितना परसेंट पार्ट होता है, 40 से 50% पार्ट होगा बाय वेट। वेट के हिसाब से हम देखें, है ना, एक वेट रख के, तराजू रख के हम अगर जो है वेट करें तो बोन्स को अलग कर दें, मसल्स को अलग कर दें, तो लगभग नियर अबाउट इक्वल वेट आते हैं। तो हमारा जो बोन्स होता है वो भी 40 से 50% पार्ट बनाता है नियर अबाउट, और जो आपका मसल्स होता है वो भी 40 से 50% पार्ट बनाता है। बाकी बीच में जो, अ, दो चार दस परसेंट जो आपके वेरी करते हैं उसमें बॉडी फ्लूइड आता है, बाकी और सब पार्ट आ जाते हैं। तो जो मसल्स होता है वो हमारा बॉडी का कितना पार्ट बनाता है, 40 से 50% पार्ट बनाता है मसल्स, है ना। और मसल्स के जो फंक्शन होते हैं बेटा, मसल्स का जो फंक्शन होगा दिख रहा है, इस फंक्शन में तीन चीजें आती हैं, है ना। एक होता है कंट्रैक्शन, मसल्स का एक फंक्शन स्पेशली कंट्रैक्शन, दूसरा आता है रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन, दूसरा होता है एक तरह से इलास्टिसिटी, है ना, कंट्रैक्शन, रिलैक्सेशन और इस, इलास्टिसिटी। तो इलास्टिसिटी भी आपको दिख रहा है, तो रिलैक्सेशन, इलास्टिसिटी और कंट्रैक्शन ये हमारे जो मसल्स के फंक्शन एक तरह से होता है। मसल्स के कुछ स्पेशल फंक्शन है, मसल्स हमारी कंट्रैक्ट करेगी, रिलैक्स करेगी, कुछ इसमें इलास्टिकपन होता है, है ना। जैसे ये मसल्स को हमने खींचा और छोड़ दिया तो फिर से अपने नॉर्मल पोजीशन पे आ गई। किसी भी मसल्स को आप खींच लीजिए, खींचिए जो ऐसे, तो फिर क्या होगा कि इसमें इस इलास्टिकपन होता है मसल्स में, तो मसल्स इलास्टिक होगी, फिर से अपने नॉर्मल पोजीशन पे आती है। ये मसल्स में कंट्रैक्शन हो रहा है, रिलैक्सेशन हो रहा है, कंट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, तो ये हमारे मसल्स के क्या हो गए बेटा, जो फंक्शन हो गए। देखिए हम लोगों के बॉडी में कितने तरह के मसल्स पाए जाते हैं, तीन तरह के मसल्स आपके पाए जाते हैं, है ना। They are the three type of the muscles are found in the body, human body. Human body में there are the three type of muscles are found. First आपकी दिख रही है जो है स्केलेटल मसल्स, दूसरे नंबर पे दिख रही है बेटा जो है कार्डियक मसल्स, और तीसरे नंबर पे दिख रही है स्मूथ मसल्स। दिख रहा है आपको जो है स्केलेटल मसल्स क्यों बोलते हैं, स्केलेटल मसल्स उन्होंने बताया कि ये स्केलेटल मसल्स क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये सारी जितनी भी आपकी वॉलंटरी मसल्स होती हैं इसको हम लोग एक और मसल्स नाम देते हैं, इसको बोलते हैं वॉलेंट्री मसल्स बोलते हैं, जो हमारी इच्छा पे काम करती है, है ना। जैसे हाथ में जो मसल्स हैं, पैर में जो मसल्स हैं, है ना, ये नेक रीजन पे जो मसल्स है, जो लोअर जा पे मसल्स है, जो टंग पे मसल है, है ना, तो ये सारी जो मसल्स है ये वॉलेंट्री हैं, जो हमारे इच्छाओं पे काम करती हैं। तो ये सारी जो मसल्स होती हैं ये सब बोन से कनेक्ट होती हैं, तो इसको बोलते हैं स्केलेटल मसल्स बोला जाता है। जब इस मसल्स को काटेंगे तो इसमें कुछ स्ट्रिएशन पाए जाते हैं, एक तरह से ए बैंड आई बैंड का स्ट्रिएशन पाया जाता है, जिसकी वजह से इसको स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोला जाता है, है ना। ये क्या होती हैं कि न्यूरोजेनिक होती हैं, जो हमारा ब्रेन बोल रहा है वैसे ही हम काम कर रहे हैं, तो इसलिए इस मसल्स को न्यूरोजेनिक भी बोला जाता है। जो हमारी कार्डियक मसल्स होती हैं ये हार्ट में पाई जाती हैं। जो कार्डियक मसल्स होती हैं वो कहाँ पाई जाती है, हार्ट में पाई जाती हैं। और ये जो होती हैं ये कैसी होती हैं, इनवॉलेंट्री होती है। इनवॉलेंट्री, हमारा हार्ट हमारे इच्छा पे काम नहीं करता है, बट इसमें स्ट्रिएशन पाया जाता है, इसलिए ये स्ट्रिएटेड नेचर की होती है, है ना। तो जो कार्डियक मसल्स होती हैं ये इनवॉल्वेंट्री भी होती हैं और स्ट्रिएटेड भी होती हैं, हमारी इच्छा पे काम नहीं करती हैं फंक्शनली, तो इनवॉल्वेंट्री नेचर की, और इसमें स्ट्रिएशन पाया जाता है, that is the striated muscles. जो हमारा स्मूथ मसल्स होती हैं, ये स्मूथ मसल जो दिख रहा है, ये स्मूथ मसल जो होती हैं ये इनवॉल्वेंट्री नेचर की होती हैं। इनवॉलेंट्री मतलब जो हमारे इच्छा पे काम नहीं करती है, इसको बेटा हम लोग नाम देते हैं नॉन स्केलेटल मसल्स बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये नॉन स्केलेटल मसल्स इसलिए होती हैं क्योंकि हमारे बॉडी के जितने विसराज आर्गन्स होते हैं, चाहे किडनी हो गया, चाहे आपका स्टमक हो गया, स्प्लीन हो गया और स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, जितने भी आर्गन हैं, विसराज आर्गन्स हैं, उनके ऊपर जो मसल्स आपकी लगती है वो सब स्मूथ नेचर का होता है, क्योंकि बराबर म्यूकस का सिक्रीशन होता रहता है, इसलिए अपीयर्स होती है स्मूथ कलर में, स्मूथ है ना, इसलिए इसको स्मूथ मसल्स बोलते हैं। क्योंकि इसके अंदर बोन्स नहीं पाया जाता, बोन्स का अटैचमेंट नहीं होता है, तो इसको इस नॉन स्केलेटल मसल्स बोला जाए। इसको जब फाड़ेंगे तो इसमें एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट तो होता है, बट उसमें ए बैंड और आई बैंड का स्ट्रिएशन नहीं पाया जाता है, इसलिए इसको हम लोग नॉन स्ट्रिएटेड मसल्स बोला जाता है इसको। और इसको हम लोग इनवॉल्वेंट्री क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमारे बॉडी के जितने भी इंटरनल आर्गन्स होते हैं वो हमारी इच्छा पे काम नहीं करते हैं, इसलिए इसको नाम देते हैं इनवॉल्वेंट्री मसल्स बोलते हैं। क्लियर है सारा कॉन्सेप्ट बेटा? ये थोड़ा सा पार्ट रह गया है क्योंकि ये कंट्रैक्शन पूरा समझाना पड़ेगा आपको, जो मसल्स कंट्रैक्शन के मैकेनिज्म है। एक तरह से मसल्स दिखाया गया है, बाइसेप की मसल्स है जो ये हाथ पे लगती है, ये बाइसेप है, नीचे की तरफ ट्राई मसल्स होती है, यहाँ पे जो है डेल्टॉइड मसल्स होती हैं। तो हम लोग के बॉडी में टोटल जो है 639 मसल्स पाई जाती हैं, 639 मसल्स होती हैं, सारे जो है 639 मसल्स पाई जाती हैं हम लोगों के बॉडी में। छह सौ उनतालीस मसल्स हम लोगों के बॉडी में पाई जाती हैं। सबका अपना स्पेसिफिक नाम होता है, जैसे कॉमनली आपने देखा होगा बाइसेप और ट्राइसेप का तो नाम सुना होगा, है ना। जिम करने जाते हैं तो बाइसेप और ट्राइसेप बनाते हैं। नीचे जो सार्टोरियस मसल्स लगती है, जो थाई पे लगती है, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल्स होती है, पेक्टोरलिस मेजर और माइनर होती है, लैटिसिमस डॉर्साई होती है, डेल्टॉइड मसल्स होती है, तो बहुत सारे टाइप की मसल्स होती हैं। छह सौ उनतालीस मसल्स हम लोगों की बॉडी में पाई जाती हैं पूरा, है ना। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, कल के लेक्चर में बेटा जो है डिस्कस करेंगे, एक मसल्स का सेक्शन काट के देखेंगे कि उसमें स्ट्रिएटेड मसल्स में स्ट्रिएशन कैसे पाया जाता है। तो कल का लेक्चर होगा ये, और कल हम लोग पढ़ेंगे अर्थवार्म, और फिर उसके बाद जो है अर्थवार्म के बाद जो कॉकरोच होगा, फ्रॉग होगा, है ना। तो इसमें और थोड़ा सा भी जो है पार्ट है बताना बाकी है, और आ, कुछ है कल हम लोग जो और डिस्कस कर लेंगे बेटा। ओके, थैंक यू आप सभी लोगों को।
On STUON, study is always on. Concepts के बेहतर रियलाइजेशन के लिए STUON पर बने रहिए।